दोस्तों, Mahindra ने अपना पहला electric SUV XUV400 को रिवील कर दिया है। इसके कॉन्सेप्ट मॉडल को Mahindra ने 2020 ऑटो एक्सपो में दिखाया था, लेकिन अभी भी ये Launch नहीं हुई है, सिर्फ रिवील किया गया है। तो आपको थोड़ा और वेट करना पड़ेगा इसको लेने के लिए। इसका टेस्ट ड्राइव December में स्टार्ट हो जाएगा और आप इस गाड़ी को बुक करा सकते हैं जनवरी के फर्स्ट वीक में। उसी समय इसके प्राइजेस को भी रिवील कर दिया जाएगा और इसकी डिलीवरीज जनवरी के एंड से मिलना शुरू हो जाएगी। XUV400 एक Electric SUV है, तो ये डायरेक्ट कंपटीशन देगी टाटा की Nexon EV को। ऑल्दो ये Nexon EV और XUV300 दोनों से साइज़ में बड़ी है, देखने में ये आपको XUV300 के जैसे ही लगेगी, लेकिन डायमेंशन में ये उससे हर मामले में आगे है। इसका डायमेंशन आपको लगभग क्रेटा सेल्टोस के आसपास मिलता है। इसका लेंथ है four two double zero M M का, विड्थ है one eight two one M M का, हाइट है one six three four M M का और व्हीलबेस है two six double zero M M का। तो आप देख सकते हैं सिर्फ लेंथ में ये पीछे है क्रेटा और सेल्टोस से। और इसका Tata Nexon EV के साथ भी डायमेंशन कंपैरिजन देख सकते हैं, इससे हर मामले में बड़ी है XUV400। और XUV300 का एक बहुत बड़ा कमी था इसका बूट स्पेस का, जो अब बढ़ के 378 लीटर्स का हो गया है XUV400 में। तो अब आपको इसमें लगेज रखने में कोई दिक्कत नहीं होने वाला है, आराम से लगेज रख सकते हैं। और इस गाड़ी का डिज़ाइन का बात करें तो ये देखने में XUV300 के जैसे ही लगती है, लेकिन ये एक इलेक्ट्रिक गाड़ी है तो यहाँ पे आपको कुछ चीज़ अलग मिलेगा। जैसे कि इसमें आपको कॉपर कलर में Mahindra का न्यू लोगो मिलता है। फिर इसके फ्रंट ग्रिल में जो कि पूरी तरह से क्लोज़ है, यहाँ पे भी आप देखेंगे एरो का डिज़ाइन दिया गया है जो कि कॉपर कलर में ही है। इस गाड़ी का फ्रंट पूरी तरह से क्लोज़ मिलता है, कहीं पे भी ओपन नहीं है। बस नीचे बम्पर में थोड़ा सा सेक्शन ओपन रखा गया है, बाकी पूरा गाड़ी फ्रंट से क्लोज़ रखा गया है, जिससे कि पता चले कि आप एक EV चला रहे हैं। और साइड से देखने पे आपको XUV300 के जैसे ही डिज़ाइन मिलेगा, कुछ चेंजेस नहीं है, बस इसका लेंथ आपको बड़ा दिखेगा। साथ ही इसके रूफ पे भी आपको कॉपर कलर का ड्यूल टोन ऑप्शन मिलेगा। उसके अलावा क्लैडिंग के पास साइड स्कर्ट्स भी कॉपर कलर का यूज़ किया गया है। जनरली इलेक्ट्रिक गाड़ियों में सब कंपनीज ब्लू कलर का यूज़ करती है टचेस देने में, लेकिन Mahindra ने कॉपर कलर का यूज़ किया है। और इस गाड़ी का रियर देखें तो ऊपर का तरफ माइक्रो रूफ एंटीना मिल जाता है, रियर स्पॉइलर है, rear wiper washer and defogger मिल जाता है। सेंटर में कॉपर कलर में Mahindra का लोगो है और इसका टेल लैम्प के डिज़ाइन में भी चेंजेस है XUV300 के कंपैरिजन में। नीचे की तरफ कॉपर कलर में XUV400 का बैजिंग मिलता है और बिल्कुल नया डिज़ाइन में रियर बम्पर भी मिल जाता है। ओवरऑल इसका रियर प्रोफाइल का डिज़ाइन बिल्कुल नया मिलता है और देखने में काफ़ी अच्छा लग रहा है। चलिए आप गाड़ी का इंटीरियर भी देख लेते हैं। तो ऑल न्यू ब्लैक और कॉपर कलर का इंटीरियर थीम आपको मिलेगा। इसके एसी वेंट्स के सराउंड में कॉपर कलर का यूज़ किया गया है। बाकी ओवरऑल इसका डैशबोर्ड के डिज़ाइन में कोई चेंजेस नहीं है, सेम XUV300 के जैसे ही आपको मिलता है, बस ऑल ब्लैक कलर का आपको थीम मिलेगा।
वहीं इसके सीट्स में ब्लू कलर का स्टिच दिया गया है, जिससे कि पता चले कि ये एक ईवी है। बाकी इसके इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर, इंफोटेनमेंट सिस्टम, ये सब में ब्लू कलर का थीम मिलता है। तीन ड्राइव मोड्स आपको ऑफर किया जाता है, फन, फास्ट एंड फियरलेस। और इसके इंफोटेनमेंट सिस्टम के साथ 60 प्लस कनेक्टेड कार फीचर्स भी मिल जाते हैं। और ये गाड़ी पहले से ही अपने सेगमेंट में सबसे ज़्यादा रियर सीटिंग स्पेस प्रोवाइड करती है। 2600 mm का व्हील बेस मिलता है इसके साथ, जो कि क्रेटा के व्हील बेस के बराबर है। तो इसमें लेग रूम काफ़ी अच्छा मिलेगा और तीन लोग पीछे काफ़ी अच्छे से बैठ सकते हैं। उसके अलावा इसके इंटीरियर में और कोई भी चेंजेस नहीं है। चलिए आगे बढ़ते हैं और इसका पावर कॉन्फ़िगरेशन सब देख लेते हैं। तो XUV400 के साथ आपको 39.5 किलोवाट आवर का लिथियम आयन बैटरी मिलता है, जो कि डीसी चार्जर के साथ 0 टू 80 परसेंट सिर्फ 50 मिनट्स में कंप्लीट हो जाएगा। और इसका पावर का बात करें तो 147.5 bhp का पावर प्रोड्यूस करती है और 310 Nm का टॉर्क, जिसके वजह से ये 0 टू 100 सिर्फ 8.3 सेकेंड में अचीव कर लेती है। तो चलाने में काफ़ी फ़न टू ड्राइव रहने वाली है ये गाड़ी। और इसकी रेंज की बात करें तो ये एक बार फुल चार्ज करने पे चार सौ छप्पन किलोमीटर तक चल सकती है। तो रेंज भी इसका काफ़ी अच्छा है। बस देखना ये है कि महिंद्रा इसकी प्राइसिंग कैसी रखती है, क्योंकि हाल फिलहाल महिंद्रा का जो प्राइसिंग स्ट्रेटजी देखने को मिला है XUV700 और स्कॉर्पियो एन के साथ, उस हिसाब से XUV400 का भी प्राइसिंग काफ़ी एग्रेसिव हो सकता है। ऐसे मेरे हिसाब से एक्सपेक्टेड है कि इसका प्राइसिंग हो सकता है साढ़े पंद्रह लाख से स्टार्ट होगा और साढ़े सत्रह लाख तक जाएगा। अगर इस प्राइस में महिंद्रा इसको Launch करती है तो डेफिनेटली ये Nexon EV को अच्छा खासा कंपटीशन देगी, क्योंकि अभी कोई भी ऐसी गाड़ी नहीं है जो Nexon EV को टक्कर दे सके। MG की ZS EV और Hyundai की कोना है, मगर इन दोनों गाड़ियों का इतना सेल नहीं हो पाता है कि ये Nexon EV को कॉम्पीट कर पाए। लेकिन XUV400 में ये पोटेंशियल है कि ये अच्छा खासा कंपटीशन देगी और लोगों के पास भी एक नया ऑप्शन बढ़ जाएगा इलेक्ट्रिक गाड़ी में। तो बस यही था सारा डिटेल XUV400 के बारे में। आप लोगों को ये गाड़ी कैसी लगी, क्या ये Nexon EV का सेल खा सकती है, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और ये वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। फिर मिलते हैं आप लोगों से एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।